कोशन नमबर फिफ्टी वन अज़ देखो कोशन है 300 से 650 के बीच में ऐसी कितने संक्या है जो 5 तथा 7 दौनों से पूर्टा विवाजित हों जब दौनों के साथ हो तो आप इन दौनों के ले लो LCM अगर यहां पर तथा वर्ड है मतलब एंड बोथ 5 और 7 तो उसके में का LCM लोगे कितना होगा 35 अब आपको देखना है 300 से लेकर 650 तक 35 से कितनी संक्या डिवाइड होंगी तो 35 के टेबल पढ़ना पड़ेगा तो देखो पहला नमबर क्या है अगा 35 गुणा 9 315 होता है 350 होगा and so on आखरी नमबर क्या होगा 35 गुणा 18 630 तो देखो 9 से स्टार्ट हुआ है 18 पर खतम हुआ है कितनी संक्या है 9 भी होगी 9 10 11 मलब यह 35 गुणा 9 35 गुणा 10 35 गुणा 11 so on 35 गुणा 18 तो 18 लास्ट हम first term 9 plus n minus 1 into d common difference कितना एक का है तो यह हो गया 10 n की value होगी 10 अंसर क्या हो गया c option ठीक है आपको इस तरह से एपी लगाए करना था स्क्रेशन को और इसका तरिकाए यह भी होता है साड़े 600 divided by 35 करो minus 300 divided by 35 इसमें whole number संख्या लेंगे हम ठीक है यह जाएगा कितनी बार 18 बार जाएगा और यह कितनी बार जाएगा आठ बार जाएगा 35 गुणा 8 करोगे तो कितना आएगा 400 280 मितलब हम exact number 18 minus 10 यह भी कर सकते हैं ठीक है next question रमन एक काम को 5 दिन में जतिन उसी काम को 7 दिन में और सचिन उसी कारे को 9 दिन में कर सकता है इनका लसेम कितना आएगा 35 गुणा 9 तो यह हो जाएगा 5 से डिवाइड करो 63 26 इसको डिवाइड करो षाथ से पैंताालिस और यह 35 इसका मतलब जब्भी पैसे का को डिवाइड करना हो उनके लसेम में डिवाइड होगा 63 this to 45 is 25 this to 35 इस रशू में डिवाइड होगा यह रमर्मन का हो गया यह यह सचिन का किसका पूचा है रमन का इससा है रमन का 63 डिवाइड बाइड बाइड इन का सम कर लो 3 1 इंटू 2 8 6 0 यह दो बार करने का साय था तो कितना हो गया 1 2 6 0 इस पार्ट अफ रमन ए ओप्शन ओगे कितना असान कोशन है आपको डाइमेटर व्याज दरका है 14 तो रेडियस कितना हो कि 7 सर्फिस एरिया फार्मला क्या होता है 4 पाई आर स्कॉयर 4 इंटू 22 बाइ 7 इंटू 7 इंटू 7 88 गुना 7 7 अटे 56 और 6 और 16 यह ओप्शन कुछी तो सॉलूशन में गिविन है 20 परसंट तथा 35 परसंट की 2 कमिक छूट के बाद एक वस्तू को 50 दा 700 में बेचे जाता है वस्तू कंकित मूले तो फार्मला होता है MRP इंटू डिस्काउंट 1 इंटू डिस्काउंट 2 बराबर सेलिंग प्राइस MRP पूछा हुआ है डिस्काउंट 1 दे को पहली चूट 20 परसंट डिस्काउंट 1 हो गया 0.8 दूसरा 0.65 बराबर सेलिंग प्राइस पचाश साथ सो तो MRP जो आपको पूछा है यह हो जाएगा 55700 अपॉन 0.8 इंटू 0.65 यह 0 डाद यहां पर 3 0 बढ़ जाएंगे अच्छा अब देखो काटते हैं यह 13.55 13.49 और 13.50 है नब अब इसका मतलब अंसर 13 का मल्टिपल जरूर रहेगा क्योंकि 49 में 13 आगया नब अच्छा 13 सब्ते क्यानवे यह नहीं होगा 13 सब्ते क्यानवे यह नहीं होगा यह होगा बस C option हमने गुनस देख लिया काटा नहीं पूरा किवल गुनस से काम कर लिया 13 का गुनस जरूर रहेगा क्योंकि 49 में 13 आगया नब आगे बढ़ें रुपीज 3200 को ABC के बीच क्रमसर 3.55 अब बाले जाता है तो तीन बटे इन का सम कितना है 16 कुना 32 शह जार 600 रुपे The average age of 5 members of family is 24 years If the youngest member is 8 year old Then what was the average age of the family at the time of the birth of youngest member तो बहुत मज़िदा लॉजिक होता है पांच लोगों की टोटल पांच लोगों की average age 24 साल है इसमें 4 लोग हैं प्लस एक लड़का जिसकी age कितनी है 8 साल अब इसका एक shortcut होता है मैंने बता है था साइद आप लोगों को मेरी shortcut class में अपने attend क्या होगा और जिस जिसे नहीं किया तो मैंने average का एक और वीडियो डला है YouTube पे वहाँ देख लेना तो देखों ये 8 कितना कम है 16 कम है 16 गुणा 1 बराबर ये ज़्यादा होना चाहिए more into 4 तो more कितना होगा 4 ये more किसका होगा average का तो इनकी age 28 साल होनी चाहिए इस वक्ति इन 4 लोगों की और पूचा कब है जब वो लड़का पैदा हुआ होगा लड़का कप पैदा हुआ है 8 सल पहले तो अगर आज average अथाई से तो 8 सल पहले average कितना होगा 20 ये बड़े important shortcut होता है इसमें कुछ नहीं करना होता है आपको ये तयार करना पड़ेगा मैं अभी shorter class में बताऊँगा दिवाली के बाहर shorter class में average पहला दूँगा ये कोशें बड़े मैज़ार होता है ये oral तरही के होता है यदि कलम की कीमत में 20% कमी होती है तो एक व्यक्ति 100 रुपे में 10 कलम अधिक खरी सकता है तो दो को 20% of रुपी 100 बराबर new cost of 10 pen तो दो दो को 20% सौगा कितना होगा 20 रुपे 10 pen की new cost कितनी आ गई 20 रुपे तो एक pen की new cost 2 रुपे अंसर अगला option देखो after deducting 60% from a certain number and then deducting 15 from the remainder 1, 4, 2, 80 is left तो मालनो number X है पहला देदक्शन कितना 7% तो 0.4 बचेगा अगला है 15 तो बचेगा 0.85 और कितना बन गिया है 1428 X बराबर 1428 बटे 0.4 गोना 0.85 यह ज़ता लो दसमलो एक हजार तो 4 से 4 तिया बारा 4 पंजे बीस चार सतिया थाईस और यह 17 से 5 बार 17 दूनी चौतिया सत्रा ग्रम सत्रा 5 से 2 बार तो 4,200 यह option A train travels 40% faster than a car both start from point A at the same time and reach point B 140 km away at the same time on the way the train takes 25 minutes for stopping at station यह line काम की है रास्ते में वो 25 minute train रुकी यहाँ पर ध्यान देने बात यह कि दोनों बराबर पहुँचे है दोनों time पर पहुँचे है तो speed का जो ratio होता है speed 1 upon speed 2 is equal time 1 upon time 2 distance भी सेम है अच्छा अब train की speed पूचें देखो यहाँ पर दिया है train travel 40% faster than a car तो यहाँ पर मान लोग की s car और s train ध्यान देना अगर train की speed car की speed x है तो train की speed कितनी होगी 1.4x है ना अच्छा तो पहले करते हैं car का समय कितना होगा 140 by x और train का समय क्या होगा 140 by 1.4x देखो यहाँ पर दिया है on the way train takes 25 minutes for stopping at the station car बिना रुके चलती है यह जो train को time लगा है और दोनों बराबर समय पहुचें इसका मतलब train का जो time है वो time of car के साथ 25 जुणने के बाद आया minute में है ना तो divide by 60 कर लो समझे बाद ही है जो train का time है वो 25 में ज़्यादा है car के time से क्योंकि पहुचे साथ-साथ है बीच में के रुक भी गई थी तो train का time का value है 140 by 1.4x बराबर 140 by x प्लस 5 से काट लो इसको 5 से बारा बार यह 5 बटे बारा हो गया तो अब हम क्या करेंगे 140 by 1.4x minus 140 by x is equal 5 by 12 यहाँ पर LCM कितना जाएगा 1.4x यह काम करो इसको 1.4 से काट के यहाँ पर 100 कर लो x LCM आ गया अच्छा उल्टा हो गया minus हो गया क्योंकि train का time ज़्यादा है उपर चे बेना रुकी भी थी train, car का time कम होगा car जल्दी पहुची होगी लेकिन train बीच में रुक गया इसलिए उसने बराबर time ले लिया यहाँ पर यह उल्टा हो जाएगा यह हो जाएगा 140 minus 100 बराबर 5 बटे 12 तो यह जाएगा 40 बटे x बराबर 5 बटे 12 x बराबर 96 यह क्या हो गया यह किसकी स्पीड आई car की हमें पूचा किसकी स्पीड है train की तो train की स्पीड कितना है 1.4x तो speed of train is equal 1.4 into 96 answer क्या हैगा B option a certain sum of money triple itself in 5 years at simple interest in how many years it will be 5 times देखो है आपको simple सी बात समझना है 5 साल में अगर x रुपेस ताओ कितना हो गया 3x तो कितना बढ़ा ही है तो अगले 5 साल में क्या होगा फिर 2x बढ़ जाएगा simple interest है न 5x होगे तो कितने साल में वो 5 गुना हो गया कोई जो तो नहीं form में बगाने की आपको logic समझना पड़ेगा अगर कोई धन x से 5x 3x हो जाता है कितने साल में 5 साल में मनलों 2x बढ़ गया है ब्याज 2x हो गया तो अगले 5 साल में फिर 2x ब्याज चलेगा क्योंकि question किसका है simple interest का है तो जितना ब्याज इधर 5 साल में लगा उतना ही ब्याज अगले 5 साल में लगएगा 2x तो अब 3x में 2x जो लो 5x हो गया मनलों 5 गुना हो गया तो 10 साल लगे c option इसमें formula लगा जाता है इसमें किवल दिमाग लगाता है x प्लस 1 अपॉन x बराबर 2 x की पार 64 प्लस x की पावर 121 बहुत simple सी बात है अगर x प्लस 1 अपॉन x 2 दिया है यह तभी संबब है जो x बराबर 1 क्यों x प्लस 1 अपॉन x 2 तभी होगा जब x भी बराबर 2 तो यह क्या अंसर हो जाएगा 2 और एक रूल और याद रखना जब x प्लस 1 अपॉन x बराबर 2 हो तो उसकी हर पावर x की पार 70 1 अपॉन x की पार 200 सब 1 ही होगा तो 1 प्लस 1 टू हो जाएगा देखो x बराबर दिया है 6 प्लस 2 रूट 6 और आप से बुच्छा है x-1 तो आप पहले इसकी वेली निकाल लो रूट x-1 की यह क्या होगा देखो x की वेली पूट करो 6 प्लस 2 रूट 6 यह हो गया 5 प्लस 2 रूट 6 अब जो मैं करो ध्यान देना this is 3 प्लस 2 प्लस 2 रूट 3 इंटू 2 यह हो गया a प्लस b का whole square तो बचेगा रूट 3 प्लस 2 समझे भई इसका मलत x रूट x-1 का मान आगया रूट 3 प्लस 2 तो हमें बुचा है रूट x-1 प्लस 1 अप्लस 1 अप्लस रूट x-1 यह तो बुचा हो है यह वैल्य होगी रूट 3 प्लस 2 और यह होगी 1 अप्लस 3 प्लस 2 अब जो मैं करो ध्यान समझना यह क्या हो जाएगा मैं इसको इसके संयोगमी conjugate से multiply कर रहा हूँ रूट 3 माइनस रूट 2 और उपर भी रूट 3 माइनस रूट 2 नीचे क्या बनेगा a plus b और वो क्या हो जाएगा a square minus b square 1 तो बचे क्या रूट 3 प्लस रूट 2 प्लस रूट 3 माइनस रूट 2 यह कड़ गया अंसर क्या आगया 2 रूट 3 a option यह अच्छा कोशन था ओगे ने एक सोचन देखते हैं अच्छे देखो a plus b plus c 27 है और आपसे बोला है a minus 7 का whole q plus b minus 9 का whole q plus c minus 11 का whole q minus 3 a minus 7 b minus 9 and c minus 11 एक रूल आपको पता होगा अगर x plus y plus z बराबर 0 हो तो x q plus y q plus z q minus 3 x y z क्या होता है 0 होता है न अब यहाँ पर देखो मैं क्या करूँगा देखो a के साथ मैं 7 को धला रहा हूँ 27 के मैं टुक्ड़े कर दिया a minus 7 कर दिया plus b minus 9 कर दिया plus c minus 11 कर दिया ठीक है मैं 27 को उधर shift कर लिया टुक्ड़े कर दिया 7, 9, 11 27 दो तो हो रहा है अब यह x हो गिया यह y हो गिया यह z हो गिया इनका समझीरो है तो x q plus y q plus z q minus 3 x y z क्या अंसर होगा 0 manage करना पड़ेगा next question अच्छा इस ते question ध्यान रखना में से x बराबर 2 root 15 upon root 3 plus root 5 जब भी ऐसा हो ना x root 5 upon x minus root 5 plus x plus root 3 upon x minus root 3 जब भी ऐसी फ़म आए टम आए इसका अंसरा में से 2 mark करना है x x नीचे हो उपर नीचे same same value plus minus हो इधर plus हो बीच में x x उपर नीचे हो इधर root 3 root 3 हो तो हमें से 2 answer आता है solution पूरा उसमें दिया हुआ है ठीक है जब आपको शीर में की solutions में लंबा solution है कोई फाइदा नहीं है the perimeter of an isolate triangle is 32 perimeter of sum दिवाव तरबुझ यह 32 दिया है and e to the equal side is 5 by 6 time of the base अगर base x है तो यह कितना होगा 5 by 6 x यह भी 5 by 6 x यही तो होगा तो इनका sum कितना है क्योंकि parameter दिया है 5 by 6 x plus x plus 5 by 6 x बराबर 32 ठीक है तो 6 calcium आगिया 5 x plus 6 x plus 5 x बराबर 32 तो यह जाएगा 16 x बराबर 32 गुना 6 तो 16 दुने 32 x कितना होगा बारा तो अगर x बारा होगे तो हो जाओगे 12 यह होगे 10 और यह भी 10 होगे अब आपको इसका पूछा है एरिया तो द्यान देना यह 10 यह 10 यह 12 आप यहां जे लम डाल दो यह 6 हो जाएगा यह 8 होगेगा तो एरिया क्या हो गया हाव बेस 12 हाइट 8 48 यह अच्छा कुशन था अच्छा कुशन था बुझ माने रॉम्बस इफ लेंथ ओफ इस साइड ओफ रॉम्बस पीक्यूर देखो रॉम्बस क्या होता है यह सारी बुझाएग एट है अगल पीक्यूर यह पीक्यूर एस यह अगल 120 हो तो यह कितना होगा 60 क्योंकि अपोजी टैंगल कर सम इसका 180 होता है सप्लिमेंट्री होता है यह अच्छा कुशन तो और आसान भी था कुशन नमबर हाँ यह कोशन अच्छा है दीगे आकरती में ABC एक तरबुझ है B का आंत्रिक यह कोण विवाजित मलए यह भी वाई और C का भाई दिभाजग बिंदू D पर प्रतिश्यत करता है यह भी X यह भी X और आपको बोला है एंगल BDC is 48 तो एंगल A का मैं यह वैली पूछी है आपसे अब यहाँ पर बड़ा important हो जाता है अगर यह एंगल X है यह 48 है तो यह एंगल कितना होगा X प्लस 38 यही तो होगा क्यों यह भाइ कोन ही होगे इस टाैंगल का अरे भूलो अच्छे अगर यह मालने तो ठीटा है तो ठीटा प्लस Y बराबर X प्लस 88 यही तो होगा भाइ यह भी तो इसका भाइ कोन होगिया कई तरही के हो सकते हैं जो आपको अच्छा लगए को करना हमने क्या हमें ठीटा निकालना है तो यह हो जाएगा x minus y plus 48 अब हम कुछ भी करके x minus y निकालना है अच्छा यहाँ पर देखो यह angle अगर x है तो यह कितना होगा 180 minus यह angle 2y इन सब का सम कितना होगा theta plus 2y plus 180 minus 2x बराबर 180 होगा अच्छा देखो 180 180 कर गिया तो यह मैं दोनों value दह लिया आता हूँ theta बराबर 2x minus 2y यहाँ से x minus y कितना होगा theta by 2 तो यह theta by 2 है रख दो theta बराबर theta by 2 plus 48 तो theta by 2 बराबर 48 theta कितना होगा 96 अब आपको रूल यहाँ रखना है अगर ऐसे एक angle यह बैसे हो रहाएग यह तो इसका जो angle उसका double यह होता है ठीक है ध्यान रखना तो सिद्या 96 answer हो गया चाहो तो prove भी कर सकते हो जोट करो यह अच्छा कोश रहता d के याकरति में अब आपको इसमें कुछ चीजें बड़ी काम की हैं जोमेट्री का बहुत ज्यादा यूज हुआ है देखो भाई अगर यह मिड़ पॉइंट बोला होगा है इसका अउनले यह नब बे डिग रही है और cb परावर bd बोला है और यह पूरी cd कितना 10 रूट दो तो यह कितना होगा पांच रूट दो यह भी पांच रूट दो होगा और अगर यह नबब है यह 45 है तो यह भी 45 होगा यह 5 रूट दो तो यह कितना होगा 5 रूट दो तो अब यह राइट अंगल ट्रेंगल है और यह रूट 45 रूट तो यह कितना होगा 10 यह 10 तो यह 10 रेडियस है ना यह center बोला है यह 10 होगा अब हम बुच्छा क्या है AC पुछावा है अच्छा देखो भाई यह 10 है यह 5 root 2 है और यह 5 root 2 यह निकला है का 5 तको रस से AC का work बराबर AB का work plus BC का square AB कितना 10 plus 5 root 2 plus 5 root 2 का square 5 root 2 आप एक काम करो root 2 की value होते है कितनी 1.414 तो 1.41 ले लो तो यह value कितनी हो गई 5 गुणा 1.415 7 तो यह जाएगा 17.05 का square plus यह कितना होगे 50 अब हम approximate कर रहे हैं इसको 0.5 भूल जा रहे है 0.5 17 का square कितना होगे 289 plus 50 यह कितना होगे इसको 90 कर लो क्योंकि 0.05 भी 90 माल लेते हैं 290 plus 50 340 और 340 किसका square root होता है 19 के असपस 19 का square 391 होता है 341 होता है तो AC का माना जाएगा 19 के असपस कौन सांसर 19 के पास है C option सबसे close यह answer है न okay sin 2A upon 1 plus cos 2A देखो एक rule होता है sin 2A था है 2 sin A cos है और 1 plus E होता है 2 sin square A minus 1 यह formula पता है 3 cos square है sin में minus 1 minus होता है तो देखो यह 2 2 कर जाएगा cos से cos sin upon cos 10 A यह option ठीक है यह 10 2A नहीं होगा यहाँ पर यह होगा sec A upon quarter plus 10 A का square तो इसको आप मान लो A को 30 degree ठीक है वह जब 45 भी मान सकता है अब 45 मान लेता है sec 45 होता है root 2 नीचे 1 plus 1 तो root 2 by 2 कितना हो जाएगा 2 by 4 या 1 by 2 अब हम देखते कौन सा option 1 by 2 देखा है 45 रखोंगे यहापर 1 by 2 यह कितना हो जाएगा 1 sec square A 2 यह भी 2 तो अनसे कौन सा होगे A option इसके कोश्चे में गलती थी होगे होई अगला देखो 1 plus 10 A into 10 A by 2 का simplified value क्या करते हैं A का value पूट करते हैं 60 degree इससे फाइदा क्या होगा 1 plus 10 60 root 3 और यह 1 upon root 3 क्या value हो गई 2 देखोंगे का उप्शन 2 दे रहा है sin 30 1 by 2 नहीं हो सकता root 3 by 2 cost 60 1 by 2 नहीं होगा 6 62 यही तो देखा है C option एंगल वैल्यू पूटना पर जल्दी हो जाता है कोश्चन होगे है बई अगला कोश्चन देखो आसान कोश्चन है total 1200 जूते दिये हो है how many shoes are of the Reebok brand तो दो दो रिबॉक का percentage 23 23 by 100 into 1200 यह तो करेंगे 12, 37, 3 276 B option यह तो सेट असान लग रहा है क्योंकि पाई चार्ट बहुत असान है what is the difference in number of shoes of puma and vans puma है 21, 23, 8 percent difference पूचा ना 96 the difference between number of shoes of Reebok and Nike is same as the difference between which of the following देखो Reebok और Nike Reebok और Nike का difference कितना है पाँच तो देखो किसका पाँच है puma, adidas puma और adidas नहीं Reebok और adidas Reebok और adidas नहीं vans and Nike yes है ना 5 percent difference आना चाहिए puma shoes are how much percent more than the Nike shoes puma के shoes कितना है 21 और Nike के 13 तो percentage more अब यह बड़ा important नाइक से बुझाना तीन का difference है अपॉन 18 नीचे आपको क्या करना है नाइक कर लेना पड़ेगा तो 50 बटे 3 16 साही 2 बटे 3 यह 16.66 ठीक है ना थूचको कर दो कर दो Negro